नमस्कार, सुप्रभात, स्वागत है आप सभी का। मैं हूं आपके साथ अमृता चौरसिया और आइए एक नजर डाल लेते हैं अब तक की जो तमाम बड़ी और अहम खबरें हैं उन पर। प्रधानमंत्री Narendra Modi आज मन की बात कार्यक्रम के जरिए लोगों से अपने विचार साझा करेंगे। ये इस कार्यक्रम की चौसठवीं कड़ी होगी। प्रधानमंत्री ने 12 अप्रैल को ट्वीट करके लोगों से इस कार्यक्रम के लिए माई गॉव और नमो ऐप पर सुझाव भेजने के लिए कहा था। कोरोना संक्रमण को देखते हुए ये उम्मीद की जा रही है कि प्रधानमंत्री एक बार फिर से इस विषय पर अपने विचार लोगों के साथ साझा करेंगे। देश में कोविड 19 से संक्रमित लोगों की संख्या पच्चीस हजार के करीब पहुंच चुकी है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय के मुताबिक इनमें से अठारह हजार नौ सौ तिरपन एक्टिव केस हैं, जबकि पांच हजार दो सौ दस लोग स्वस्थ हो चुके हैं, जबकि एक मरीज देश छोड़कर चला गया है। संक्रमित लोगों में सतहत्तर विदेशी नागरिक भी शामिल हैं। इस संक्रामक रोग से अब तक सात सौ उनासी लोगों की मौत भी हो चुकी है। देश में कोरोना वायरस से सबसे ज्यादा प्रभावित दस शहरों में से तीन शहर महाराष्ट्र में हैं। मुंबई में संक्रमित लोगों का आंकड़ा 5200 के पार चला गया है। वहीं पुणे में 1000 के ऊपर तो ठाणे में 500 से ज्यादा मामले सामने आए हैं। गुजरात के अहमदाबाद में संक्रमित लोगों का जो आंकड़ा है वो 2300 के पार है, तो सूरत में 500 के करीब है। जयपुर में 770 से ज्यादा संक्रमण के केस हैं। इनमें से जयपुर के रामगंज में ही 400 से ज्यादा मामले हैं। और इसके अलावा मध्य प्रदेश के इंदौर में कोरोना से संक्रमण का आंकड़ा 1000 के पार पहुंच चुका है। हैदराबाद में 500 के पार, तो वहीं चेन्नई में 400 के पार, तो कोलकाता में कोरोना संक्रमित लोगों का आंकड़ा 350 के ऊपर पहुंच चुका है। कोरोना वायरस को लेकर शुक्रवार को ग्रुप ऑफ मिनिस्टर्स की तेरहवीं बैठक हुई, जिसमें देश में कोरोना वायरस की स्थिति और इससे निपटने की तैयारियों पर विस्तार से चर्चा की गई। बैठक में स्वास्थ्य मंत्री ने कहा कि देश में लॉकडाउन, कंटेनमेंट प्लान लागू होने से भारत में कोरोना के आंकड़े बढ़ने के बावजूद स्थिति अन्य देशों के मुकाबले काफी बेहतर है। इसके अलावा बैठक में PPE kit, N ninety five mask, ventilators की उपलब्धता का जायजा लिया गया। बैठक में केंद्रीय मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन के अलावा केंद्रीय मंत्री हरदीप सिंह पुरी, नित्यानंद राय, एस जयशंकर, मनसुख मांडविया, अश्विनी कुमार चौबे मौजूद थे। साथ ही कोविड 19 को लेकर बने अधिकार प्राप्त समूहों के चेयरमैन भी बैठक में शरीक हुए।
कोरोना वायरस महामारी से निपटने के लिए सांसद और विधायक भी अपने स्तर पर प्रयास कर रहे हैं। इन्हें समन्वय स्थापित करने के लिए लोकसभा सचिवालय ने संसद भवन परिसर में नियंत्रण कक्ष स्थापित किया है। इस नियंत्रण कक्ष का उद्देश्य जरूरतमंदों का तुरंत सहायता के लिए उन तक सांसदों और विधायकों तक आम जनता की पहुंच शीघ्र स्थापित करने के लिए नियंत्रण कक्ष में दूरभाष नंबर शून्य एक एक दो तीन शून्य तीन पाँच एक छह शून्य और शून्य एक एक दो तीन शून्य तीन पाँच एक छह तीन पर कॉल करके संपर्क स्थापित किया जा सकता है। केंद्रीय गृह मंत्रालय ने लॉकडाउन के दौरान गैर हॉटस्पॉट वाले क्षेत्रों में कुछ शर्तों के साथ दुकानों को खोलने की छूट दे दी है। हालांकि एमएचए की संयुक्त सचिव पुण्य सलीला श्रीवास्तव ने कहा है कि नए आदेश के मुताबिक सैलून, ब्यूटी ट्रीटमेंट, स्पा और रेस्टोरेंट खोलने की अनुमति नहीं दी गई है। गृह मंत्रालय ने नए जो दिशा निर्देश जारी किए हैं उसके मुताबिक ग्रामीण क्षेत्रों में ये छूट मॉल को छोड़कर सभी दुकानों पर लागू होगी, जबकि शहर में केवल आवासीय परिसर में स्थित दुकानों पर लागू है। सरकार ने औद्योगिक विवाद कानून के प्रावधान के तहत बैंकिंग सेक्टर को 21 अक्टूबर तक 6 महीने के लिए जन उपयोगी सेवा घोषित किया है। इस कानून के लागू होने के बाद बैंकिंग क्षेत्र के कर्मचारी और अधिकारी किसी भी तरह की हड़ताल नहीं कर सकेंगे। कोरोना वायरस महामारी के मद्देनजर आर्थिक गतिविधियों के बड़े पैमाने पर प्रभावित होने की वजह से श्रम और रोजगार मंत्रालय ने यह अधिसूचना जारी की है। दुनिया भर में कोरोना वायरस से मरने वालों का जो आंकड़ा है वो एक लाख अट्ठानवे हजार के करीब पहुंच चुका है। वहीं करीब 28 लाख से अधिक लोग इससे संक्रमित हैं। संक्रमितों में से एक तिहाई से अधिक मामले अकेले अमेरिका में हैं। अमेरिका में करीब 9 लाख लोग इससे संक्रमित हैं, जबकि वहां पे मरने वालों की संख्या बावन हजार के करीब पहुंच चुकी है। अमेरिका के बाद कई यूरोपीय देश भी इसकी चपेट में हैं। स्पेन में करीब दो लाख बीस हजार, इटली में एक लाख तिरानवे हजार और फ्रांस में एक लाख साठ हजार के करीब लोग इस महामारी की चपेट में आ चुके हैं। संसद सत्र के दौरान समय के सदुपयोग को लेकर राज्यसभा सचिवालय ने पहली बार इस विषय पर विश्लेषण किया है। इसके जरिए कई प्रभावी आंकड़े सामने आए हैं। सभापति एम वेंकैया नायडू के निर्देश पर किया गया ये विश्लेषण 1978 से लेकर 2018 के बीच संपन्न हुए उच्च सदन के सत्रों में कामकाज और समय के उपयोग पर आधारित है। आइए डालते हैं एक नजर इस विश्लेषण से निकली महत्वपूर्ण जानकारियों पर।
उच्च लोकतांत्रिक परंपरा का उदाहरण प्रस्तुत करते हुए राज्यसभा ने अपने पिछले 40 सालों के काम का विश्लेषण जनता के सामने रखा है। विश्लेषण के मुताबिक उच्च सदन में 28 फीसदी समय का उपयोग कानून बनाने से जुड़े कामकाज में किया गया। सरकार की जवाबदेही सुनिश्चित करने से जुड़े मुद्दों पर 32 फीसदी से ज्यादा और सार्वजनिक महत्व के मुद्दों पर विचार विमर्श करने के लिए 40 फीसदी से ज्यादा समय का उपयोग हुआ। विश्लेषण में ये बात भी सामने आई कि उच्च सदन में कामकाज के समय की दर सालाना 340 घंटे रही। 1978 से 2018 के बीच राज्यसभा में कामकाज की कुल उत्पादकता 77 फीसदी रही, जबकि गतिरोध या अन्य वजहों से 23 फीसदी समय का नुकसान हुआ। दरअसल राज्यसभा के सभापति एम वेंकैया नायडू ने विधायी कामकाज, जवाबदेही से जुड़े मुद्दों और जनहित से जुड़े कामों पर खर्च हुए समय की जानकारी जुटाने के लिए कहा था। जनहित से जुड़े कामों के तहत सार्वजनिक महत्व के मुद्दे, राष्ट्रपति के अभिभाषण पर धन्यवाद प्रस्ताव पर चर्चा, बजट पर सामान्य चर्चा, अल्पकालिक चर्चा, शून्यकाल, विशेष उल्लेख और मंत्रालयों के काम पर चर्चा शामिल है। विश्लेषण में ये पाया गया है कि 1978 से 2018 के दौरान राज्यसभा के कुल कार्यात्मक समय का 60 फीसदी से अधिक हिस्सा बजट पर हुई सामान्य चर्चा के लिए व्यय किया गया। धन्यवाद प्रस्ताव पर चर्चा के लिए कार्यात्मक समय के चार दशमलव तीन छह फीसदी वक्त का इस्तेमाल किया गया। करीब चार फीसदी कार्यात्मक समय का इस्तेमाल विभिन्न मंत्रालयों के कामकाज पर चर्चा के लिए किया गया। शून्यकाल और विशेष उल्लेख के लिए उच्च सदन के 10 फीसदी समय का इस्तेमाल किया गया। सरकारी कामकाज की जवाबदेही सुनिश्चित करने के लिए संसद में प्रश्नकाल, ध्यानाकर्षण प्रस्ताव, विभिन्न विषयों पर मंत्रियों द्वारा वक्तव्य, गैर सरकारी सदस्यों द्वारा संकल्प उपस्थित करना और महत्वपूर्ण विषयों पर अल्पकालिक चर्चा की व्यवस्था है। बीते 41 सालों में संपन्न हुए उच्च सदन के सत्रों में प्रश्नकाल के लिए चौदह दशमलव एक नौ फीसदी, ध्यानाकर्षण प्रस्ताव के लिए सात दशमलव एक एक फीसदी, विभिन्न विषयों पर मंत्रियों द्वारा वक्तव्य के लिए छह दशमलव तीन तीन फीसदी, गैर सरकारी सदस्यों के संकल्प प्रस्तुत करने के लिए तीन दशमलव एक छह फीसदी और अल्पकालिक चर्चा के लिए एक दशमलव दो पाँच फीसदी कार्यात्मक समय का इस्तेमाल हुआ।
राज्यसभा में देश के लिए कानून बनाने से जुड़े कामकाज पर व्यय हुए समय को देखें तो सत्ताईस दशमलव पाँच सात फीसदी के कुल कार्यात्मक समय में से चौबीस दशमलव शून्य पाँच फीसदी समय का इस्तेमाल सरकारी विधेयकों को पारित कराने के लिए किया गया, जबकि गैर सरकारी विधेयकों पर चर्चा के लिए तीन दशमलव पाँच दो फीसदी कार्यात्मक समय का इस्तेमाल हुआ। इस अवधि में उच्च सदन में तीन हजार चार सौ उनतीस घंटे सरकारी विधेयकों को पारित करने के लिए दिए गए, जबकि गैर सरकारी विधेयकों पर चर्चा के लिए चार सौ नवासी घंटे व्यय हुए। यहाँ आपको बता दें कि किसी भी विधेयक पर चर्चा के लिए समय का आवंटन कार्य मंत्रणा समिति के द्वारा किया जाता है। कोरोना वायरस की वजह से देश इस वक्त लॉकडाउन की अवधि से गुजर रहा है। 20 अप्रैल से लॉकडाउन के मानदंडों की आंशिक छूट मिलने के बाद राज्यसभा सचिवालय ने भी कामकाज शुरू कर दिया है और पहले हफ्ते में ही ये विश्लेषण किया गया है।
നേരെ നമ്മളോട് വരുമ്പോഴത്തേക്ക് പിന്നെ ആൾക്കാർ മേടിക്കാൻ പോലീസുകാരിവിടെ.
सभापति एम वेंकैया नायडू के निर्देश के मुताबिक उच्च सदन में कामकाज के लिए इस्तेमाल किए जाने वाले समय की जानकारी लोगों को देने के लिए ये विश्लेषण किया गया है। सभापति ने ये सुझाव भी दिया है कि देश की लोक और दुनिया की अग्रिम सांसदों के सभा और दुनिया की अग्रिम संसदों के कामकाज को लेकर भी इस तरह का विश्लेषण किया जाए। Bureau report, Rajya Sabha TV. और इसी के साथ इस Updates में मेरे साथ इतना ही। अगले Updates में आपसे होगी फिर मुलाकात। दीजिए इजाजत, नमस्कार।